नमस्कार, मैं हूं जूही वर्मा और आप देख रहे हैं News Livemp dot com. Congress के वरिष्ठ नेता, पूर्व विधायक Ajay singh, जो अर्जुन सिंह के पूर्व मुख्यमंत्री अर्जुन सिंह के बेटे भी हैं, वो बहुत जल्द राजनीति से संन्यास लेने वाले हैं और इस संन्यास की वजह बेहद चौंकाने वाली है। न सिर्फ Ajay singh से जुड़े हुए लोगों को बल्कि तमाम congress को, क्योंकि अब अर्जुन सिंह जो पूर्व मुख्यमंत्री थे madhya pradesh के, जिन्होंने प्रदेश में काफ़ी समय तक राज किया, congress की एक पूरी लाइन तैयार की और उसके बाद Ajay singh आए, उनके बेटे जो नेता प्रतिपक्ष भी रहे madhya pradesh में काफ़ी समय तक, और उसके बाद वो चुरहट से चुनाव जीतते रहे। पिछला चुनाव यानी 2018 में वो जीत हासिल नहीं कर पाए। उनके साथ साथ देखा जाए तो एक तरीके से अर्जुन सिंह के परिवार की सियासी विरासत भी खत्म होती हुई नजर आ रही है, क्योंकि Ajay singh के बेटे जो हैं वो अब सियासत का हिस्सा नहीं है, वो फिल्मी दुनिया में नजर आते हैं। ऐसे में Ajay singh का इतनी जल्दी संन्यास लेने का ऐलान करना पूरी congress को चौ-, अ, चौंका रहा है, वो भी उस वक्त जब congress को सीनियर लीडर्स के गाइडेंस की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। पर अब Ajay singh क्या करेंगे, ये बहुत बड़ा सवाल है। Ajay singh, आपको याद दिला दें, चुनाव प्रचार के समय पे Ajay singh काफ़ी एक्टिव थे, स्टार प्रचारक भी उन्हें बनाया गया था और इसी दौरान उन्होंने ये ऐलान किया था कि अगर bjp जीतती है, ज़्यादा सीटें मेजोरिटी में आती है, सरकार बनाती है, तो वो संन्यास ले लेंगे। तो अब उस ऐलान को पूरा करने का वक्त आ चुका है, क्योंकि bjp ने किस हिसाब से जीत हासिल की है ये सबके सामने है। सरकार पूरी मेजोरिटी से बनी है, बिना किसी दबाव के चलाई जा सकती है। ऐसे में Ajay singh को अब उनका बयान बार-बार याद दिलाया जा रहा है विपक्षी दलों के द्वारा कि आपका समय आ गया है, आप संन्यास ले लें। हालांकि ये बात अलग है कि इस बारे में Ajay singh से भी सवाल हुआ कि क्या वो संन्यास लेंगे, पर फिलहाल उन्होंने अपनी जो खुद ऐलान किया था उससे वो मुकर गए और ये भी कहा कि अपने कार्यकर्ताओं में जोश भरने के लिए, उनका कॉन्फिडेंस बढ़ाने के लिए कई बातें बोलनी पड़ती हैं और वो भी इसी तरह की एक बात थी, कोई बहुत बड़ा वादा नहीं था। अपने कार्यकर्ताओं में जोश फूंकने के लिए उन्होंने ऐसा कहा था और इन बातों को गांठ बांधकर नहीं रखा जाना चाहिए। यानी Ajay singh ने ये तो साफ कर दिया कि वो संन्यास लेने वाले नहीं हैं, राजनीति में बने रहेंगे, अ, congress में रहकर विंध्य का प्रतिनिधित्व करते रहेंगे। आने वाले चुनाव में उनकी क्या भूमिका होगी ये आला कमान ही तय करेंगे। नमस्कार।